आज हम जानेंगे कि आखिर विद्याधर क्या होते हैं, कौन होते हैं, कैसे होते हैं, कैसे इनके पास इतनी सारी विद्याएं होती हैं, कौन देता है इनको ये चमत्कारी विद्याएं, तो संक्षिप्त में जानते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक। भगवान ऋषभ जब सावद्य योग का त्याग करके अभिग्रह लेकर निर्मोह भाव से विचरने लगे थे, तब नमी और विनमी दो राजकुमार जो कच्छ और महाकच्छ के पुत्र थे, वे भगवान की सेवा में उपस्थित हुए। वे भगवान से प्रार्थना करने लगे कि भगवान, आपने सबको भोग्य सामग्री दी है, इसलिए हमें भी दीजिए। इस प्रकार तीनों संध्या वे भगवान के पास आते और यही प्रार्थना करने लगते। एक बार भगवान को वंदन करने के लिए धरणेंद्र देव आए। उस समय भी नमी और विनमी ने भगवान से इसी प्रकार की विनती की। ये देखकर धरणेंद्र देव ने उनसे कहा कि मित्रों सुनो, भगवान संग रहित है, इनको राग द्वेष मोह भी नहीं है, यहाँ तक कि अपने शरीर पर भी इनका स्नेह नहीं है, इसलिए इनसे याचना करना ठीक नहीं है। मैं भगवान की भक्ति के लिए तुम्हें और तुम्हारी सेवा निष्फल न हो, इसलिए पठन मात्र से सिद्ध होने वाली अड़तालीस हजार विद्याएं देता हूँ। इनमें गौरी, गांधारी, रोहिणी और प्रज्ञप्ति ये चार महाविद्याएं हैं। इनको लेकर जाओ और विद्याधर की रिद्धि से देश और नगर बसाकर सुख से विचरो। धरणेंद्र देव से विद्याएं ग्रहण करके उन्होंने वैसा ही किया। नमी ने वैताड़्य पर्वत की दक्षिण श्रेणी में रत्नेउर आदि पचास नगर बसाए। उसी तरह विनमी ने भी उत्तर की ओर साठ नगर बसाए। नमी और विनमी ने विभिन्न देशों और प्रांतों में सुसभ्य परिवारों को लाकर अपने नगर में बसाया। जो मनुष्य जिस देश से लाए गए थे उसी नाम से वैताड़्य पर उनके जनपद स्थापित किए गए। इस प्रकार नमी और विनमी ने आठ आठ निकाय विभक्त किए और विद्या बल से देवों के समान मनुष्य देव संबंधी भोगों का उपभोग करते हुए विचरने लगे। मनुष्य होकर भी विद्या बल की प्रधानता से ये लोग विद्याधर कहाने लगे और यहीं से विद्याधरों की परंपरा का प्रादुर्भाव हुआ। तो इस तरह से देवों से प्राप्त विद्याओं को साध कर ये मनुष्य होते हुए भी देव संबंधी भोगों का अनुभव करते हैं, यानी आम मनुष्यों से बहुत ऊपर की चर्या इन विद्याधरों की होती है। तो आज का प्रश्न है कि भगवान ऋषभ ने अपने पुत्र भरत को कितनी कलाएं सिखाई, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।